हेलो बच्चों, इससे पहले के वीडियो में मैंने आप सभी कोई को F equals to R by two होता है, यह है सो बतलाया है। बच्चों, इसका मतलब वहाँ पर क्या हम लोगों ने पढ़ा कि the relation between focal length and radius of curvature. अब आज वह इमेज फॉर्मेशन जो रूल हम लोग सीखे थे, तो इमेज फॉर्मेशन में क्या हुआ? इमेज मतलब किसका इमेज बनता है? वस्तु का। यानी वस्तु किसी मिरर से कितना दूर है और वस्तु का इमेज कितना दूर पर बन रहा है और वह वस्तु उस मिरर के कारण बन रहा है, यानी उसका फोकस कहाँ है, यह चीज़ है सो हम लोग आज देखेंगे कि इसके बीच जो रिलेशन पढ़ेंगे उसको क्या कहते हैं। तो इसलिए आज का हेडिंग जो है वह है mirror formula और मिरर इक्वेशन। यह जैक बोर्ड में मतलब ट्वेल्थ में ट्वेल्थ में है सो एक बार फाइव मार्क्स में आ चुके हैं mirror formula. What is mirror formula, what is mirror equation and derive, ठीक है, mirror equation one by F equals to one by V plus one by U. तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है mirror formula और मिरर इक्वेशन। आपको ये mirror formula क्या है? मिरर दर्पण सूत्र। दर्पण सूत्र क्या होता है? The relation among object distance U, जो संबंध होते हैं किन के बीच? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस you के बीच, इमेज डिस्टेंस भी के बीच, देखते जाइएगा, एंड फोकल लेंथ एफ और फोकल लेंथ एफ के बीच ऑफ ए मिरर, एक मिरर का, is known as mirror formula और मिरर इक्वेशन। उसी को जाना जाता है mirror formula और मिरर इक्वेशन। और वह जो रिलेशन है सो उसके बीच क्या है, तीनों के बीच one by F equals to one by V plus one by U, है ना, one by F equals to one by V plus one by U, या इसको ऐसे भी one by F equals to one by U plus one by V. आप टेंथ क्लास में पढ़े होंगे, ध्यान आ रही होगी। तो आइए इसी का हम लोग प्रूफ देखते हैं कि क्या यह है सो रिलेशन बनता है। तो यहाँ प्रूफ में लिखा हुआ the geometry of image formation, जो इमेज फॉर्मेशन जो है वह ज्योमेट्री ऑफ एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट का which is placed जो रखा हुआ है beyond C of a mirror, एक मिरर के बियॉन्ड सी एज शोन इन फिगर, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। तो बच्चों आप सभी को इस बात को है सो ध्यान में रखें कि कैसे यहाँ दिखाया गया है और कैसे बनाया गया है। अगर गौर से देखें इस फिगर को, यहाँ हम यहाँ पर दिखा रहे हैं, ये ये आपका क्या है, यहाँ गौर से अगर आप देखिएगा तो यहाँ ऐसा मिलेगा कि यहाँ लिखा हुआ है इस रे डायग्राम को बना करके, फिर नीचे में कंस्ट्रक्शन के पहले देखिए, मैं जो बात बोल रहा हूँ ये यहाँ पर देखिए, यहाँ लिखा हुआ है, वह क्या है, image formation in concave mirror. तो सबसे पहले क्या किया गया इसमें, इसमें एक मिरर लिया गया, गौर से देखिए कि ये एक मिरर लिया गया है, कनकेव मिरर। इसमें एक प्रिंसिपल, प्रिंसिपल एक्सिस है सो इस प्रकार से डाला गया, गौर से देखिए। इसमें एक ऑब्जेक्ट लिया गया ए और बी, है ना, इस ए बी से लिया गया। अब इस मिरर का यहाँ पर फोकस दर्शाया गया और यहाँ पर ऐसो क्या सेंटर ऑफ कर्वेचर। जब रे ऑफ लाइट इस प्रकार से पैरेलल जाता है प्रिंसिपल एक्सिस से, तो आप लोगों को क्या बताएँ कि वह फोकस से होकर के जाता है, तो इस प्रकार से फोकस से चला गया। और दूसरा जो रे ऑफ लाइट है सो सेंटर ऑफ कर्वेचर से क्रॉस कराएँ, ऐसे गया तो वह क्या होगा, वह रिट्रेस उसी में वापस आ जाएगा। तो इमेज इस बी पॉइंट का, ये बी पॉइंट का यहाँ जो है बी पॉइंट वो कहाँ बना इमेज, यहाँ पर बना, बना देखिए। तो अब इसको हटा देते हैं, अब आप उसको अच्छे से देखिएगा। देखिए अब देख रहे हैं वह क्या है, बी एम ए बी एक वस्तु है और वह बी एम पैरेलल है किसका, प्रिंसिपल एक्सिस ए पी का, देख लीजिए है। अब वह है सो एक जब पैरेलल इंसिडेंट रे मिरर पर पड़ा तो वह प्रिंसिपल एक्सिस का जो पैरेलल है तो टकराने के बाद रिफ्लेक्टेड रे कहाँ से जाएगा, फोकस से, इसलिए फोकस से गुजार दिए। उसके बाद दूसरा रे ऑफ लाइट उसी बी पॉइंट से हम लोग है सो भेजे क्या सेंटर ऑफ कर्वेचर से, तो देखिए दिखा रहा है कि उससे गया तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाता है तो उस रूल को क्या बताए हैं कि वह उसी में रिट्रेस्ड हो जाएगा, तो देखिए उसी में गया। आइए अब हम लोग इस फिगर में उतना बनाने के बाद देखिए एम से डी, एम से डी, ये एम से डी यहाँ, यहाँ पर है सो क्या दिया गया है, यहाँ पर डॉटेड लाइन ऐसे करके दिया गया, दिया गया और यहाँ ऐसे दिखाया गया है। तो एम से डी क्या किए हम लोग, कंस्ट्रक्शन किए। देखिए एम से डी क्या किए, कंस्ट्रक्शन किए, इसीलिए लिखा हुआ कंस्ट्रक्शन रचना किए। M D perpendicular to the principal axis.
अब यहाँ जो जो चीज़ है, जैसे ए बी क्या है, वस्तु का ऊंचाई है, लेकिन पी ए क्या है, वह वस्तु का दूरी है, इसीलिए उसको लिखे पी ए बराबर V, sorry sorry P A बराबर क्या है, यू, उसको कह दिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, वस्तु दूरी। उसके बाद इमेज जो बना वह क्या बना, वह देखिए बीच में अगर गौर से देखिएगा तो यह इमेज यह बना बी डैश ए डैश बना, तो वह यहाँ पी से ए डैश का जो दूरी है, पी से ए डैश का जो दूरी है उसको हम लोग क्या बोल दिए, पी से ए डैश को इमेज डिस्टेंस, प्रतिबिंब दूरी। Now next P C क्या कहलाएगा, पहले भी हम लोग देख चुके हैं, radius of curvature, P C equals to R कहलाएगा। फिगर में इंडिकेट नहीं किए हैं, आपको समझना है। पी सी मतलब पी से सी, सेंटर से पोल का जो दूरी है उसको हम लोग वक्रता त्रिज्या कहते हैं, इसीलिए उसको कहते हैं कैपिटल आर। उसको दिखाएँ क्या, equal to two F, where P F equals to, P F क्या होता है, एफ होगा, फोकस, एफ क्या है, फोकस, इसीलिए पी से एफ को दूरी को बोलेंगे फोकल लेंथ। आइए अब नीचे क्लास में आप लोग पढ़े हैं कि अब गौर से देखिए इस फिगर में, फिगर में क्या दिखा रहा है, ट्रायंगल ए बी सी, नीचे क्या लिखा हुआ है, as triangle A B C, यहाँ पढ़िए और ऊपर में फिगर में देखिए, is similar to मतलब समरूप है वह किसका, triangle A dash B dash C, A dash B dash C, उसको ऐसे नहीं लिख दीजिएगा B dash A dash C नहीं लिखना है, लिखना है A dash B dash C. ऐसा क्यों, चूँकि A, A triangle A B C में ए नब्बे डिग्री से स्टार्ट की है, तो उसी प्रकार triangle A dash B dash C में ए डैश जो है वह नब्बे डिग्री है, गौर से देखिए है, तो इसीलिए हम लोग वैसे ही लिखेंगे। अब आप जानते हैं कि एक सिमिलर ट्रायंगल में समरूप त्रिभुज जब दो होते हैं तो उसके संगत भुजा का अनुपात यानी क्रॉस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो बराबर होते हैं। अब यहाँ क्रॉस्पॉन्डिंग साइड्स कौन हो गए, देखिए ए बी जी, जिस प्रकार से ट्रायंगल ए बी सी में ए बी लेंगे तो triangle A dash B dash C में क्या लेंगे, ए डैश बी डैश, तो ये उनका संगत भुजा कहला जाएगा, करस्पॉन्डिंग साइड्स कहला जाएगा। चूँकि 90 डिग्री ऊपर गया है तो ए डैश बी डैश 90 डिग्री नीचे गया है, तो इसीलिए लिखेंगे ए बी बटे ए डैश बी डैश, इसलिए नीचे लिखा हुआ है equals to फिर अब triangle A dash B A B C में चलेंगे। ए बी सी में क्या है, ए सी बटे फिर triangle A dash B dash C में एक बार उसका एक बार लेंगे ए बी सी का भुजा, तो दूसरा बार लेंगे उसके नीचे A dash B dash C का, है ना। तो इसीलिए लिखे ए सी बटे में ए डैश सी, ठीक है। तीसरा भुजा क्या होगा, बी सी बटे में बी डैश सी। लेकिन चूंकि हम लोग बी सी और बी डैश सी इसलिए नहीं लेते हैं चूंकि यह पोल से दूरी आ, हम लोग है सो बी डैश और ए मतलब हम लोग है सो पोल से दूरी को ये बी सी का जो दूरी है उसको नहीं मेजरमेंट कर सकेंगे, इसीलिए उसको अभी यहाँ पर नहीं लिया जाता है। तो यह दो का ही लिया गया, इसीलिए क्या लिखे ए बी ए बी बटे A dash B dash equals to A C बटे ए डैश सी। तो यह इक्वेशन वन दे दिए। उसी प्रकार अगर गौर से देखिएगा तो जब ट्रायंगल हम लोग क्या ले रहे हैं D M F, D M F, तो उस सिमिलर क्या हो जाएगा A dash B dash F का। अब आप कहिएगा सर हम A dash B dash F और ट्रायंगल डी एम एफ बाद में नहीं लिख सकते, नहीं लिख सकते हैं ऐसा, इसलिए क्योंकि हम लोग ऊपर वाला देखिए लेफ्ट साइड में ए ट्रायंगल ए बी सी जब ऊपर वाला लिए थे तो एक नीचे वाला लिए, उससे सी पॉइंट से जुड़ा हुआ कि कौन कौन ट्रायंगल है सो है, तो A dash B dash C लिए थे। उसी प्रकार एफ पॉइंट से ऊपर वाला ट्रायंगल जो हम लोग को दिख रहा है वह है सो क्या है, ट्रायंगल डी एम एफ है। तो उस एफ पॉइंट से दूसरा ट्रायंगल नीचे वाला जुड़ा हुआ कौन ट्रायंगल है प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे, तो A dash B dash F, तो वही ना सिमिलर दिख रहा है। देखिए डी एंगल जो है नब्बे डिग्री है तो ए डैश वहाँ नब्बे डिग्री है, जितना एंगल एम पर बनेगा उतना एंगल उसी प्रकार से बी पर बनेगा। और जो एंगल है सो आपका एफ पर छोटा ट्रायंगल जितना बड़ा बनेगा उतना ही है सो बड़ा ट्रायंगल में बनेगा। मतलब डी एम एफ में जो एफ का एंगल बनेगा उतना ही angle A dash F, A dash B dash F में एफ का एंगल बनेगा। गौर से देखिए समझ में आ जाएगा, है ना, हम किसका बात कर रहे हैं। चलिए तो उसी प्रकार इसमें करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या हो जाएगा, इसका डी एम जब लेंगे, देखिए डी एम पर लंबवत लिए परपेंडिकुलर लिए, तो उसी प्रकार ए डैश बी डैश में एफ में ए डैश बी डैश हो जाएगा। तो देखिए वही लिखा हुआ है कि करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होता है। तो करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या है, तो पहले रेशियो निकालिए, अभी किसका इक्वल होगा, दूसरा करस्पॉन्डिंग साइड्स कौन है, तो डी एफ बटे में ट्रायंगल A dash B dash F का क्या हो जाएगा corresponding side A dash F हो जाएगा। गौर से देखिए, अब हम लोग देख रहे हैं चित्र में कि डी एम बराबर हो गया किसका, डी एम बराबर है ए बी का। देखिए डी एम को सीधे अपने आँख को ले जाइए ए बी का, तो पता चल जाएगा दोनों का हाइट बराबर है। इसीलिए हम लोग लिख सकते हैं जहाँ डी एम है वहाँ पर ए बी, तो इसीलिए नीचे लिखा हुआ है क्या, नीचे लिखा हुआ है D M equals to A B from figure, figure से। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं कि इक्वेशन, यह एबव इक्वेशन क्या हो जाएगा, यह एबव इक्वेशन, यह इक्वेशन क्या लिखा जाएगा, अब डी एम के जगह ए बी लिख दिए, ए बी देखिए यहाँ है ए बी बटे A dash B dash equal to D F, D F लिखा हुआ है बटे ए डैश एफ। ऐसा क्यों किए, अब गौर से देखिए इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, इसको इक्वेशन टू मान लिए थे, अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को देख लीजिए, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड बराबर होगी, होगी लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड बराबर होगी ना, अब देख लीजिए। तो इसीलिए यहाँ पर लिख दिया गया है कि ए सी बटे में ए डैश सी बराबर दूसरा इक्वेशन का राइट हैंड साइड क्या है, डी एफ बटे ए डैश एफ। अब फिगर में देखिए कि पी बहुत ही क्लोज है डी का, डी का बहुत क्लोज पी है, इसीलिए हम लोग क्या लिख रहे हैं, जहाँ जहाँ डी है वहाँ वहाँ पी लिख रहे हैं। ऐसा क्यों, चूँकि जितना भी दूरी है सबको पोल से मेजरमेंट होता है, वह डी पॉइंट से नहीं, इसीलिए हम लोग डी को पी बनाने के लिए ऐसा प्राय Ray optics में करते रहेंगे। तो वहाँ डी के जगह पी लिख दीजिए, जो इक्वेशन ऊपर वाला आया तो क्या लिखाएगा, ए सी, जो इक्वेशन ऊपर वाला है यह इक्वेशन आया वह क्या लिखा जाएगा, ए सी बटे ए डैश सी, लेकिन equal to D F, D के जगह क्या हो जाएगा पी, यहाँ गौर से देखिए पी एफ बटे में ए डैश एफ हो गया। अब इसको नीचे देखिए तो हम ए सी को क्या लिख सकते हैं, ए से सी, यह दूरी तो हमको पोल से नहीं पता है, इसीलिए हम लोग ए सी को क्या लिख दिए, ए सी को देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इसमें, इसमें गौर से देखना है कि क्या लिखे हैं। ए सी बराबर लिखे हैं क्या, P A minus P C लिख सकते हैं, तब ए सी हो जाएगा। देखिए सबको पी से वहाँ पर नीचे लिख देंगे दूरी को, चूँकि हम लोगों को वस्तु दूरी आ, ये प्रतिबिंब दूरी और फोकस दूरी के बीच रिलेशन निकालना है। और सभी दूरी को पोल से मेजरमेंट करते हैं, इसीलिए सभी को पी से रिलेटेड कर देंगे। तो ए डैश सी उसी प्रकार देखिए क्या हो जाएगा, P C minus P A dash, तो इसीलिए उसके नीचे लिखा हुआ देखिए इक्वल्स टू पी एफ, तो पी एफ है, चलिए उसको चेंज नहीं करेंगे, लेकिन ए डैश एफ फिगर में देखिए ए डैश एफ कहाँ है, ए डैश एफ यहाँ है, यहाँ है। अभी दूरी को हम लोग क्या करेंगे, P A dash minus P F यहाँ से यहाँ कर देंगे, तो देखिए तब आ जाएगा ए डैश एफ, वही नीचे लिखा हुआ। अब एरो का चिन्ह ऊपर इस प्रकार से जो दिया गया कि मतलब इसके बाद आपको यहाँ समझना है कि यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ क्या लिखा हुआ है यह है सो देखिए। अब हम लोग क्या करते रहे हैं, यूजिंग साइन कन्वेंशन, क्या कर रहे हैं, साइन कन्वेंशन यूज कर रहे हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको देखने की बात है कि लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ क्या है, पी ए, पी ए क्या है, पी से ए का हम अभी लिखे हुए हैं, पी ए क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से इंडिकेट करेंगे। अब पी को ओरिजिन मानेंगे तो ए एक्स डैश होगा, तो एक्स डैश होगा मतलब मैथ्स में, इसीलिए लिखा हुआ यूजिंग साइन कन्वेंशन। मैथ्स में आप सभी को जानते हैं कि ओरिजिन से एक्स डैश में क्या हो, हो जाएगा, वह दूरी को निगेटिव लेते हैं, इसीलिए यहाँ लिखे हैं यू और साथ में दे दिए माइनस you, और इसको ब्रैकेट में क्लोज कर देंगे। उसके बाद माइनस का चिन्ह है नीचे इस इक्वेशन में देखिए कि उसके बाद क्या लिखा हुआ है, पी ए के जगह लिख दिए माइनस you, फिर माइनस का चिन्ह दिए, पी सी क्या हो जाएगा, पी सी, पी से सी का डिस्टेंस को आर बोलेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर देखिए यहाँ लिखा गया, तो उसको हम लोग पी सी के जगह माइनस are हो जाएगा, चूँकि पी ई भी है सो एक्स डैश में लाई कर रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस are, तो इसीलिए इसको भी ब्रैकेट में लिख दिए, इसको भी क्या किए ब्रैकेट में लिख दिए। उसी प्रकार नीचे देख लीजिए, नीचे भी उसी प्रकार से आ रहे हैं नीचे यहाँ कि पीसी के जगह क्या लिखाएगा माइनस are, अपने से देखते जाइए फिगर में, माइनस पी ए डैश को क्या लिखेंगे P A dash, P A dash को माइनस भी, सबको ब्रैकेट में कर दिए, इक्वल टू क्या है यहाँ पर इक्वल टू है P F, P F, P से एफ की दूरी क्या होगा फोकस कहलाएगी, लेकिन वह क्या होगा माइनस में होगा, इसीलिए यहाँ पर माइनस दिया गया है। उसके बाद पी ए डैश है, ए पी ए डैश क्या है देख लीजिए फिगर में, फिगर में क्या है पी ए डैश, वह भी है, क्या है, चूँकि वह इमेज है ना, A dash B dash image है, तो वह पी से ए डैश जो कहलाएगा वह इमेज डिस्टेंस कहलाएगा। तो यहाँ पर नीचे क्या लिखेंगे, भी लिखेंगे, लेकिन यह भी क्या है, एक्स डैश में है, ए डैश क्या है, पी से ए डैश, तो वह एक्स डैश में है, यानी कि मैथ्स में समझना एक्स डैश में क्या होता है, आप लोग सभी को ये सब जानते हैं ना कि यहाँ ओरिजिन है, यह एक्स एक्सिस है, यह एक्स डैश एक्सिस है, यह वाई एक्सिस है, यह नीचे वाई डैश एक्सिस, इसमें सब पॉजिटिव होता है, इसमें भी पॉजिटिव होता है, इसमें निगेटिव होता है, नीचे वाला में यह भी निगेटिव, ये तो ध्यान होगा ही, टेंथ क्लास में पढ़े हैं, तो उसी के अनुसार है सो साइन कन्वेंशन दे देना है यहाँ पर। तो वह उसी प्रकार से यहाँ पर क्या हो जाएगा, नीचे में पी ए डैश को माइनस भी दे दिए, फिर पी एफ को फिर से देखिए क्या है, माइनस एफ होगा, वही लिखा हुआ है। अब उसको सॉल्व करिए, सॉल्व करेंगे इसको आपको सॉल्व करना है, सॉल्व करेंगे तो नीचे वाला देखिए बराबर आएगा माइनस यू, उसके बाद क्या है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आर लिखाएगा बटे में माइनस are अपना जगह रहेगा और माइनस माइनस प्लस भी हो जाएगा, फिर इक्वल टू माइनस एफ अपना जगह ऊपर में रहेगा बटे में माइनस भी और फिर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आ हो गया। अब हम लोग क्या कर दे रहे हैं, केवल आर के जगह हम लोग क्या किए, आर के जगह टू एफ लिख दे रहे हैं। इसके बाद के इक्वेशन में क्या कर रहे हैं, आर के जगह देखिए यहाँ इस जगह में क्या किए हैं, आर के जगह टू एफ लिखे हैं ऊपर वाला से, आर देखिए माइनस you, are के जगह टू एफ बटे में माइनस are था तो माइनस टू एफ लिखा गया और भी है तो भी ही है, बाकी सब वैसे ही है। अब उसी को केवल हम लोग क्या करते हैं, इस इक्वेशन को अरेंज करके नीचे लिख देते हैं। अरेंज कैसे किया गया देखिए गौर से, टू एफ ऊपर वाला में टू एफ प्लस में है और यू एस माइनस में, तो लिख दिए टू एफ माइनस यू, पहले टू एफ लिख दिए बट-, बटे में फिर क्या लिख दिए V minus two F equals to, फिर उसी पर ऊपर में तो कुछ है नहीं दो चीज़, उसको इसीलिए माइनस एफ रहने दिए, और नीचे में डिवाइडेड में माइनस भी प्लस एफ है तो इसको क्या लिख दिए एफ माइनस भी, समझ रहे हैं। अब क्या किए उसके बाद हम लोग है सो इसको इससे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दे रहे हैं, तब नीचे वही लिखा हुआ है T two F minus U into F minus V हो जाएगा equals to minus F into क्या हो जाएगा भी माइनस टू एफ हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिएगा तो। अब क्या है, जो बच्चे गुना करने जानते हैं ठीक है, जो नहीं जानते हैं वो क्या करिए टू एफ से एफ माइनस भी को गुना करिए तो ये आएगा, और फिर माइनस you को यहाँ एफ माइनस भी से गुना करिए तो ये आएगा। गौर से देखिए Two F into F, two F square हो जाएगा। फिर two F into minus V तो क्या हो जाएगा, माइनस टू भी एफ हो जाएगा। उसी प्रकार माइनस you से एफ माइनस भी को करिए तो minus U into F minus U F हो जाएगा। उसके बाद minus U into minus V तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस और you into भी हुआ इक्वल टू। उसी प्रकार राइट साइड में करिए minus F into V minus F V होगा और फिर minus F into minus two F क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस और F into two F two F square हो जाएगा। समझ रहे हैं? तो अब हम लोग यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड में हम लोग देख रहे हैं कि टू एफ स्क्वायर जो है वो प्लस में है और राइट हैंड साइड में भी प्लस में है, तो जब two F square left side आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये और ये कट जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। देख लीजिए, समझें क्या बोले। और बाकी जो है देखिए माइनस टू भी एफ और इस माइनस भी राइट साइड में जो बचा था ये ये केवल बचा कटने के बाद, तो उसको भी हम लोग क्या कर रहे हैं, लेफ्ट साइड ले आ रहे हैं। तो लेफ्ट साइड आएंगे तो क्या माइनस टू भी एफ और प्लस भी एफ वो भी क्या कहलाएगा, माइनस एफ भी बराबर, यहाँ पर जो माइनस एफ भी बराबर इधर है सो लिख रहे हैं प्लस एफ भी, एफ भी को सजा के लिख दिए केवल भी एफ, और यह minus U F minus U F है बचा, ऊपर में देख लीजिए ऊपर में लेफ्ट हैंड साइड में बचा था माइनस यू एफ और ये प्लस you भी, वही चीज़ यहाँ लिख दिए, इक्वल टू क्या हो जाएगा ज़ीरो। अब इसको सॉल्व करिए, minus two V F plus V F क्या बचेगा, माइनस भी एफ बचेगा, माइनस टू प्लस वन क्या बचता है माइनस वन। उसी प्रकार से यहाँ पर माइनस टू भी एफ और प्लस भी एफ बचेगा माइनस भी एफ, और बाद में देखिए लिखा हुआ है माइनस यू एफ, तो माइनस यू एफ लिख दिए और प्लस you भी वैसे ही रख दिए। यू भी को लेफ्ट हैंड साइड में ही रखे, नीचे के स्टेप में यू भी को लेफ्ट हैंड साइड में रखे और माइनस भी एफ और माइनस यू एफ को राइट हैंड साइड में किए, देखिए किए तो सब प्लस हो जाएगा, राइट साइड में गया तो। अब यू भी तो यू भी हो गया इक्वल टू, ये दोनों से, ये दोनों से एफ कॉमन आएगा, देखिए तो इसीलिए लिखा हुआ है एफ कॉमन आ गया तो क्या बचा भी, इसमें पहला में भी बचा प्लस you बचा। अब एफ को हम लोग क्या कर दिए लेफ्ट हैंड साइड में ले आए, लेफ्ट हैंड साइड में ले आए, यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड में ले आए, तो वह चूँकि इंटू में था एफ तो नीचे आएगा तो भाग में हो जाएगा, इसीलिए यू भी बटे क्या लिखें एफ इक्वल्स टू क्या बचेगा भी प्लस you. अब फिर क्या किए यू भी को हम लोग यू भी को यहाँ पर ले आए नीचे में, तो देखिए उसके नीचे वाला इक्वेशन में क्या लिखा हुआ है, ऊपर में बचेगा कुछ नहीं बचेगा तो एक बट एक बटे एफ बच जाएगा, तो इसीलिए यहाँ नीचे यहाँ लिखा हुआ है एक बटे एफ, देखिए है एक बटे एफ बराबर You we plus you और यू भी नीचे आ गया। अब एक बटे एफ बराबर भी बटे ऊपर वाला में क्या है, भी प्लस यू बटे यू भी, यानी यू भी दोनों में भाग जा सकता है, तो वही अलग अलग कर दिए, भी बटे यू भी प्लस यू बटे यू भी। अब अपने से देख लीजिए कि एक बटे एफ बराबर भी और भी एक बार में कट जाएगा तो वन बाई यू बचेगा, प्लस यू और you cut जाएगा ऊपर में तो क्या बचेगा वन बाई भी। तो देखिए नीचे वाला वही आया, यह क्या चीज़ कि one by F equals to one by U plus one by V. इसी को कहते हैं दिस इज नोन एज क्या, mirror formula. इसी को यह क्या हो गया, और यही ना शुरू में बताए थे। तो इतना सीखने के बाद आप सभी कोई को मेरा यही कहना है कि मतलब अभी तक जितना हम लोग पढ़े हैं शुरू से, और वो एक बार रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बाद मैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का इतना ही और भी चीज़ चीज़ें हैं, लेकिन हम लोगों को इतना से काम चल जाएगा आगे पढ़ने में, जो ट्वेल्थ क्लास का सिलेबस है। लेकिन उसके सिलेबस ये नहीं था अभी तक वाला में, उसके बावजूद भी क्वेश्चन आया हुआ है। तो क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए मैंने इन सभी चीज़ों को बता दिया। अब इस पर बेस्ड है सो न्यूमेरिकल भी आए हुए हैं एग्ज़ाम में कभी-कभी, तो इसलिए उसको भी मैं प्रैक्टिस के लिए नेक्स्ट क्लास में हम लोग है सो न्यूमेरिकल पर है सो बात करेंगे, है ना। आशा करते हैं आप सभी को समझ गए होंगे। और कल जैसे किए थे कि पहले इसका नोट्स है सो तैयार किए थे, उसके बाद देख देख करके समझे थे, उस, उसी प्रकार से है सो आप लोग इसमें भी करेंगे, है ना। Okay, thank you.